Hello everyone, welcome back to my channel Reena Catering. My name is Reena and today I make some uh, spinach puri. Uh, this puri is very good. Uh, it's very simple recipe. So let's start it. तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक बर्तन लेंगे जिसमें मैंने पहले ही थोड़ा सा पानी डाला है, लगभग आधा कप, और इसमें अब हम अपने पालक को जो है स्टर करेंगे। हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको स्टर करने में, डेढ़ से दो मिनट का टाइम लगेगा। उससे हमारे जो पालक है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँगे। हमें गलाना नहीं है, सॉफ्ट करना है। और अब मैंने यहाँ पर एक बर्तन लिया है जिसमें आटा लगाते हैं। मैंने यहाँ पर गेहूँ का आटा दो कप लिया है और इसमें ऐड करेंगे हम सूजी एक कप। तो ये मेज़रमेंट आप देख सकते हो, एक कप सूजी तो दो कप आटा, ऐसे ही आधा कप सूजी और एक कप आटा। हमारे पूरी के जो आटे में हम कुछ कुछ मसाले ऐड करेंगे जिससे क्या है हमारा पूरी बहुत टेस्टी बनेगा। हम इसमें ऐड करेंगे जीरा, cumin seeds, half table spoon है जीरा। इसी के साथ हम ऐड करेंगे नमक, वन टेबल स्पून। ये जो नमक है वो आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम या फिर ज़्यादा कर सकते हो। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स। इससे क्या है हमारा जो पूरी है वो बहुत ही टेस्टी बनेगा। थोड़ी स्पाइसी तो होनी चाहिए ना, इसलिए हम इसमें रेड चिली पाउडर नहीं डालेंगे, चिली फ्लेक्स डालेंगे। और अब और पूरी में अजवाइन तो ज़रूर ऐड करना ही चाहिए। उससे क्या है कि पूरी थोड़ा ऑयली ऑयली होता है, उससे हमारे जो पेट में पचने में मदद करेगा। एक चौथाई चम्मच ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच, और अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे जिसको हमने पहले ही कूट लिया था। एक इंच अदरक और चार कुलियाँ लहसुन की थी। इससे जो है हमारे पूरी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आपको ना पसंद हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। ऑयल, जब भी हम पूरी बनाए ना तो पूरी में ऑयल की मात्रा थोड़ी ज़्यादा ही होती है। उससे क्या होता है हमारी पूरी जो है बहुत ही अच्छे से फूलती है और थोड़ा अच्छा क्रिस्पी बनती है। इसलिए इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे वन टेबल स्पून, ये ज़्यादा नहीं है।
और ये देखिए हमारे पालक जो हमने उबाले थे उसको हमने मिक्सी में डालकर अच्छे से पीस लिया है। ये जो आप देख सकते हो एकदम बढ़िया पेस्ट जो बना है। और इसी को डालते हुए हम अपना आटा तैयार करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर और थोड़ा सा सख्त आटा लगाएँगे। उससे जब हम अप, अपने आटे को रेस्ट करवाएँगे ना तो उससे हमारे आटा बहुत अच्छा बनेगा, थोड़ा काठा ही होता है। और सूजी जो हमने इसमें डाला है वो थोड़ा ज़्यादा पानी पीता है, इसलिए थोड़ा पानी ज़्यादा डालेंगे। और ये देखिए हमारा आटा लग गया है। इसको अब हम ढक्कन लगाकर, मतलब आप पॉलीथीन से भी पैक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ढक्कन लगाया है, उससे इसके अंदर हवा नहीं जाएगी और आराम से ये आधे घंटे तक ऐसे ही बंद कर कर रखेंगे। उससे हमारा पूरी का जो आटा है बहुत ही अच्छा बनेगा और अच्छा बनेगा तो हमारी पूरी बहुत अच्छे से फूलेगी। और अब हमारा 30 मिनट हो गया है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल लेंगे और इसको थोड़ा और मस लेंगे। और ये देखिए हमारा आटा कितना सुंदर लगा है। और अब हम इसका लोई बना लेते छोटे छोटे साइज़ का, जिससे हम अपने लोई को बेलेंगे, फिर तलेंगे। आप लोई को ना अपने हिसाब से छोटा बड़ा उससे भी बड़ा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ा थोड़ा छोटा बनाया है और ऐसे ही सभी को बना लेते हैं। फिर उसके बाद हम इसको बेलेंगे। और ये देखिए हमने अपने सभी आटे का छोटे छोटे लोई जो है बना लिया है। और अब आता है इसके बेलने की प्रोसेस। तो हम इसको बेलने और अब हम लेंगे एक लोई, जिसको हम हाथ में थोड़ा सा और घुमाएँगे और थोड़ा शेप देंगे और उसको रखेंगे हम बोर्ड पर और हल्के हल्के हाथों से इसको बेलेंगे, गोल साइज का बेलेंगे। और आप देख सकते हैं हमारी जो पूरी है ना ही बोर्ड पे चिपक रही है और ना ही चकले पर। तो इसी तरीके से हम सभी पूरी को बेल लेंगे। और हमारी पूरी का अब आता है लास्ट प्रोसेसन, ये है हमारी पूरियों को तलने के लिए। तो मैंने अपने सारे पूरियों को बेल लिया है और अब हम इसको एक एक करके तलेंगे। तो कढ़ाई में मैंने ऑयल डाला है, रिफाइंड ऑयल है, जिसको थोड़ा भर के डाला है ताकि हमारी पूरी को जो है तलने में आसानी हो। एक पूरी लेंगे और सावधानी से तेल में ऐसे छोड़ देंगे। और ये देखिए ये अपने आप ऊपर आ रही है। छोड़ने से हम इसको ऐसे थोड़ा-थोड़ा घुमाते हुए ऊपर लाएंगे। और ये देखिए हमारी पूरी कितने अच्छे से फूल रही है। इसको हम ऐसे ही एक दो बार उल्टेंगे, उल्टाएंगे और फिर ये हमारी जो पूरी है बहुत ही अच्छे से फूलेगी और बहुत क्रिस्पी बनेगी। सो ये देखिए हमारी पूरी कितने अच्छे से फूली है। इसको अब हम एक प्लेट में रखेंगे और इसी तरीके से हम अपने सभी पूरी को तल लेते हैं। और सेकंड स्टेप भी यही है, हम अपने पूरी को तेल में सावधानी से छोड़ेंगे और ऐसे ही उलटते हुए तल लेते हैं। और ये देखिए हमने अपने सभी पूरी को अच्छे से तल लिया है और आप देख सकते हैं हमारी एक एक पूरी जो है बहुत ही अच्छे से फूली है और क्रिस्पी भी बनी है। और ये पालक की जो पूरी है बहुत ही टेस्टी बनी है इस और इसके साथ आप आलू की सब्जी या फिर किसी के भी सब्जी के साथ सर्व कीजिए, सच में ये बहुत ही टेस्टी लगेगा और इसको बनाना भी बहुत आसान है और ये बहुत हेल्दी भी पूरी है क्योंकि हमने इस पूरी को बनाने के लिए पालक का यूज़ किया है और पालक को पीस के जो डाला है उससे हमारी पूरी बहुत ही टेस्टी बनी है। मैं आपको तोड़ के बताती हूँ। इसके अंदर की फिलिंग देखिए, हमने इसमें कितने सारे मसाले ऐड किए थे और एक एक मसाला का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छे से आ रहा है। और इसको बनाना सच में बहुत आसान है, तो इसलिए आप इस रेसिपी को ना एक ना एक बार ज़रूर घर पे बना के ट्राई कीजिएगा और कब बना रहे वो भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
अगर आप सभी को घर पे बनी हुई पालक की पूरी की रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी की वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और ये रेसिपी अपने फ्रेंड और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और उससे हम वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।